Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और Frontier IAS पर। आज की तारीख है 30 July 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य का पाला आर्द्र भूमि को रामसर स्थल के रूप में मान्यता मिली है? इसका करेक्ट आंसर था मिजोरम। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि doctor APJ Abdul Kalam pride of India award 2022 के लिए किसे चुना गया है? इसका करेक्ट आंसर था रंजीत सिंह डिसाले। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक डैश हाल ही में भारतीय नौसेना को सौंपा गया है। करेक्ट आंसर है option number B Vikrant. Details देख लो। तो भारतीय नौसेना को कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड कोची से भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक विक्रांत प्राप्त हुआ। इस डिलीवरी के साथ भारत उन देशों के एक आला समूह में शामिल हो गया है जो लगभग 76% स्वदेशी सामग्री के साथ विमान वाहक पोत बनाने की क्षमता रखते हैं। भारत के पहले एयरक्राफ्ट कैरियर का नाम भी आईएनएस विक्रांत था, जिसने 1971 के युद्ध में अहम भूमिका निभाई थी। नौसेना में 36 साल की शानदार सेवा के बाद 1997 में इसे सेवा मुक्त यानी डीकमीशन कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस यानी इंटरनेशनल टाइगर डे कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 29 जुलाई। डिटेल्स देख लो। तो 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। यह दिन दुनिया की बाघों की आबादी के सामने आने वाले खतरों के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2022 के लिए इस वर्ष का विषय है बाघों की आबादी को पुनर्जीवित करने के लिए भारत ने प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया, यानी India launches project tiger to revive the tiger population. इसे 2010 में रूस में सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट में बनाया गया था। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को जनवरी 2022 में टी एक्स टू पुरस्कार मिला था। यहाँ 2010 के बाद से बाघों की संख्या दोगुनी होकर 80 हो गई। यहाँ पर एक एक रिवीजन की बात करें तो केंद्रीय पर्यावरण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने हाल ही में लोकसभा में डेटा पेश किया, जिसके अनुसार भारत ने पिछले तीन वर्षों में अवैध शिकार, प्राकृतिक और अप्राकृतिक कारणों से तीन सौ उनतीस बाघों को खो दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हान कुआंग सैन्य अभ्यास हाल ही में किस देश में संपन्न हुआ? करेक्ट आंसर है option number D, Taiwan. Details देख लो। तो हान कुआंग सैन्य अभ्यास हाल ही में ताइवान में संपन्न हुआ। यह 1984 से आयोजित किया जा रहा है। यह अभ्यास चीन के बढ़ते सैन्य दबाव के बीच ताइवान के पूर्वोत्तर तट पर आयोजित किया गया। हान कुआंग अभ्यास के दौरान हमलावर बलों ने ताइवान के उत्तरी तट पर समुद्र और हवा और तमसुई नदी के मुहाने पर हमला किया। तमसुई नदी एक रणनीतिक मुहाना यानी स्ट्रैटेजिक एस्चुरी है, जो ताइपे के केंद्र तक सीधी पहुंच प्रदान करता है। ताइवान की सेना ने फ्रिगेट और डिस्ट्रॉयर सहित 20 नौसैनिक जहाजों से हमलावर बल को रोकने और हमला करने के लिए गोले दागे। बात करें यहाँ पर ताइवान की तो इसकी कैपिटल है Taipei, currency new Taiwan dollar. Next question देखो, किसका संस्मरण अट्टू पोख्ता और मकल यानी थाउजेंड कट्स ने केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता है? इसका करेक्ट आंसर है टीजे जोसेफ। डिटेल्स देख लो। तो प्रोफेसर टीजे जोसेफ के संस्मरण अटू पोख्ता और मकल अंग्रेजी में अ थाउजेंड कट्स शीर्षक ने आत्मकथा श्रेणी में केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता है। यह पुस्तक पूर्व मलयालम प्रोफेसर का विवरण है कि कैसे उन्होंने 2010 में बीकॉम के छात्रों के लिए एक आंतरिक सेमेस्टर परीक्षा के लिए एक प्रश्न तैयार किया था, जिसने मुस्लिम फ्रिंज तत्वों को नाराज कर दिया था। बेसिकली ऑफेंडिंग क्वेश्चन एक कॉन्वर्सेशन थी बिटवीन अ करेक्टर जिसका नाम था मोहम्मद और भगवान के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस विश्व चैंपियन ने फॉर्मूला वन से संन्यास की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है Sebastian Vettel, that is option number D. Details देख लो। तो चार बार के विश्व चैंपियन सेबेस्टियन वेटल ने सीजन के अंत में फॉर्मूला वन से संन्यास की घोषणा की। सेबेस्टियन कुल 53 ग्रैंड प्रिक्स और 122 पोडियम फिनिश जीतने के बाद एस्टन मार्टिन के साथ अपने अंतिम सीजन का अंत करेंगे। वेटल ने 2007 में पदार्पण किया। उनकी पहली खिताबी जीत 2010 में हुई, जिसने उन्हें सबसे कम उम्र का खिताब विजेता भी बना दिया। उन्होंने 2010 से 2013 के बीच रेडबुल के लिए चार खिताब जीते। वेटल 53 जीत के साथ सर्वकालिक ग्रैंड प्रिक्स विजेताओं की सूची में तीसरे स्थान पर है। उनसे ज्यादा खिताब सिर्फ लुइस हैमिल्टन और माइकल शूमाकर के नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य सरकार ने चीफ मिनिस्टर्स ब्रेकफास्ट स्कीम शुरू की है? करेक्ट आंसर है option number A, Tamil Nadu. Details देख लो। तो तमिलनाडु सरकार ने 2022-23 के दौरान राज्य भर में कक्षा एक से पांच में 1.14 लाख से अधिक बच्चों को लाभान्वित करने के लिए 1545 सरकारी प्राथमिक स्कूलों में चीफ मिनिस्टर्स ब्रेकफास्ट स्कीम के पहले चरण को लागू करने का आदेश जारी किया। जहां तक संभव हो क्षेत्र में उपलब्ध बाजरे से बना नाश्ता छात्रों को सप्ताह में कम से कम दो दिन उपलब्ध कराया जाएगा।
यह योजना स्थानीय निकायों के माध्यम से तब तक लागू की जाएगी जब तक कि इसका विस्तार ना हो जाए और यह पूरे तमिलनाडु को कवर ना कर दे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वित्त वर्ष 2021-22 में भारत में एफडीआई का शीर्ष स्रोत कौन सा देश रहा? करेक्ट आंसर है सिंगापुर। डिटेल्स देख लो। तो वित्त वर्ष 2021-22 में भारत में एफडीआई के शीर्ष पांच स्रोत सिंगापुर, यूएसए, मॉरिशस, नीदरलैंड और स्विट्जरलैंड थे। भारत में एफडीआई इक्विटी प्रवाह में सिंगापुर की हिस्सेदारी 27.01% है और अमेरिका की हिस्सेदारी 17.94%। ये दोनों देश भारत में एफडीआई इक्विटी प्रवाह में शीर्ष दो सोर्सिंग देशों के रूप में उभरे। भारत को वित्त वर्ष 2021-22 में 84,835 मिलियन अमेरिकी डॉलर का उच्चतम वार्षिक एफडीआई प्रवाह प्राप्त हुआ, जो पिछले वर्ष की तुलना में 2.87 बिलियन अमेरिकी डॉलर अधिक है। ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वित्त वर्ष 2021-22 में कर्नाटक को सबसे ज्यादा एफडीआई मिला, इसके बाद महाराष्ट्र, दिल्ली, तमिलनाडु और हरियाणा का नंबर आता है। बात करें यहाँ पर सिंगापुर की, तो इसकी कैपिटल है सिंगापुर सिटी, करेंसी है डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य ने स्मार्ट पुलिसिंग पहल के तहत स्मार्ट ई बीट प्रणाली शुरू की है? करेक्ट आंसर है option number D, Haryana. Details देख लो। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने गुरुग्राम में पुलिस की उपस्थिति और गश्त की वास्तविक समय की निगरानी के लिए एक ऐप आधारित प्रणाली शुरू की। सीएम ने स्मार्ट पुलिसिंग इनिशिएटिव के तहत स्मार्ट ई बीट सिस्टम लॉन्च किया और इससे इन पुलिस कर्मियों को अपनी उपस्थिति दर्ज करने और उनकी निगरानी में मदद मिलेगी। स्मार्ट ई बीट सिस्टम गुरुग्राम के शहरी क्षेत्र में स्थित सभी 33 पुलिस स्टेशनों के क्षेत्रों को कवर करेगा। ये ऐप ऑफलाइन मोड में काम करता है और नेटवर्क की जरूरत नहीं है। बात करें यहाँ पर हरियाणा की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Kaushalya dam Kaushalya, Anangpur dam near Surajkund. National parks में आता है Sultanpur national park, Kalesar national park. Haryana की कैपिटल है चंडीगढ़, गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय, सीएम है मनोहर लाल खट्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एशिया कप 2022 को श्रीलंका से डैश में स्थानांतरित कर दिया गया है। करेक्ट आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। डिटेल्स देख लो। तो एशियाई क्रिकेट परिषद एसीसी ने पुष्टि की है कि एशिया कप को श्रीलंका से संयुक्त अरब अमीरात में स्थानांतरित कर दिया जाएगा, जिसमें मूल मेजबान श्रीलंका अपने होस्टिंग अधिकारों को बरकरार रखेगा। बहुप्रतीक्षित एशिया कप 2022।
27 अगस्त से 11 सितंबर 2022 तक आयोजित किया जाएगा। श्रीलंका में मौजूदा स्थिति को देखते हुए सर्वसम्मति से यह निष्कर्ष निकाला गया। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। किस देश ने मुद्रास्फीति की वृद्धि को रोकने के लिए सोने के सिक्के लॉन्च किए हैं? करेक्ट आंसर है option number D, Zimbabwe. Details देख लो। तो जिम्बाब्वे ने देश की मुद्रास्फीति की वृद्धि को रोकने के लिए जनता को बेचे जाने के लिए सोने के सिक्के लॉन्च किए हैं। सोने के सिक्कों को मोसी ओआ टूनिया कहा जाएगा, जिसका स्थानीय टोंगा भाषा में अर्थ है द स्मोक विच थंडर्स, जो विक्टोरिया फॉल्स का संदर्भ है। सिक्कों में तरल संपत्ति की उपस्थिति होगी, यानी लिक्विड एसेट स्टेटस होगा, जिसका अर्थ है कि वे आसानी से नकदी में परिवर्तित होने में सक्षम होंगे और स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार योग्य होंगे। बात करें यहाँ पर जिम्बाब्वे की, तो इसकी कैपिटल है Harare, currency US dollar. Quickly बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो इंडिया का पहला indigenous aircraft carrier Vikrant India navy को सौंपा गया। इंटरनेशनल टाइगर डे 29 जुलाई को मनाया जाता है। हान कुआंग मिलिट्री एक्सरसाइज ताइवान में संपन्न हुआ। टीजे जोसेफ के मेमोयर अ थाउजेंड कट्स ने केरला साहित्य अकादमी अवार्ड जीता। सेबेस्टियन वेटल ने फॉर्मूला वन से रिटायरमेंट की घोषणा की। Chief minister's breakfast scheme Tamil Nadu ने लॉन्च की। फाइनेंशियल ईयर 2021-22 के लिए इंडिया का top most source of FDI है Singapore. Smart e bid system Haryana ने लॉन्च किया। एशिया कप 2022 यूएई में आयोजित किया जाएगा। और इन्फ्लेशन स्पाइक को कर्ब करने के लिए गोल्ड कॉइन्स लॉन्च किए हैं जिम्बाब्वे ने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, ओलंपिक और पैरालंपिक खेल पेरिस 2024 के लिए आधिकारिक स्लोगन क्या है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इन केस आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.